Good evening everyone, welcome to a wonderful video. दो कैंडल में TARGET हिट होता है, लेकिन इस वीडियो में इतना ही नहीं, बहुत कुछ सीखने मिलेगा, टेक्निकल भी सीखने मिलेगा। और अभी अभी ना मैं अपने ऑनलाइन स्टूडेंट्स के साथ एक क्यू एंड ए करके आ रहा हूँ। सपोर्ट सेंटर नाम की चीज चालू की है हमने, फैकल्टीज बात करते तो मैं चला गया था उसमें, तो सब लोग दुखी हैं, जो प्रॉफिट कमाए वो भी दुखी है कि और नहीं कमा पाए, और जिन लोग प्रॉफिट कमा के दोबारा ट्रेड लिए उन लोग दुख, उन लोग भी दुखी हैं कि लॉस हो गया, ब्रेक इवन हो गया। दुनिया दुखी है, बहुत कम लोग खुश हैं। साइकोलॉजी क्या है, प्रॉफिट वाले भी दुखी है, तो वो सब डिस्कस करेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो first of all as per the market analysis video जो मैंने कल आपके लिए डाला था, ये वो एग्जैक्ट लेवल्स थे कि मैंने बताया था मार्केट में ये इस तरीके सा मार्केट यहाँ पे कहीं सपोर्ट ले सकता है, अगर लिया तो ऐसे रिटर्न मारेगा, अदरवाइज हो सकता है कि मार्केट यहां से सपोर्ट लेगा, अदरवाइज मार्केट यहां से सपोर्ट लेगा, अदरवाइज मार्केट सपोर्ट ये लेवल रहेगा। ये है रिजल्ट आज के मार्केट का। मार्केट ओपन होने के बाद ब्रेकआउट करता है, उस लेवल ब्रेकआउट करता है, करंट मतलब इस लेवल का भी ब्रेकआउट करता है, इसे भी तोड़ता है, इसे भी तोड़ते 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 यहाँ पे आ जाता है। पूरी बेरिश टेरिटरी में मार्केट स्ट्रॉन्ग नीचे की तरफ जाता है। तो दिस इज द रिजल्ट। तो बट बात करते हैं आज का सेटअप क्या था। तो चलो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ लाइव ट्रेड क्या था और लाइव ट्रेड का रिजल्ट क्या हुआ, कितने पैसे कमाए, क्या कमाए और साइकोलॉजी क्या रहेगी। सबसे पहले मार्केट समझने के लिए हमें मालूम है मार्केट के लेवल्स। मार्केट सबसे पहली कैंडल बनाता है बहुत ही सुपर बुलिश कैंडल। ये कैंडल में क्या है, एक बॉडी भी है और एक लोअर टेल भी है, जो कि एक बहुत बुलिश चीज बताती है। ऐसी कैंडल पे यूजुअली मैं लॉन्ग चला जाता हूं अगर मार्केट थोड़ा सा you know मेरे को कोई लेवल तोड़ता हुआ दिखता है तो। But as I can see कि there is an important level over here and here as well, तो मैंने यहाँ पे ट्रेड नहीं लिया। अगली कैंडल होती है एक डोजी। डोजी क्या होता है, पॉज या फिर एक तरीके का रिवर्सल के पहले आने वाला एक सिचुएशन। तो क्या हो ना, इतने बजे तक अपन को ना मार्केट ने प्रीवियस देखे तो ठीक थे, आज के दिन का भी एक लेवल दे दिया। आज के दिन की जो ओपनिंग थी 19,530 रुपीस पे थी। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक सिंपल सा एक सपोर्ट लेवल यहाँ पे अपन ड्रॉ कर लेंगे। अब ये सपोर्ट लेवल को अपन ड्रॉ करने के बाद अपन क्या करेंगे, वेट करेंगे कि अब क्या प्राइस एक्शन आता है। अगर मार्केट कंटिन्यूएशन देगा यहाँ पे तो माइट भी अपन you know जैसा अपन ने लेवल बनाया इससे ब्रेक करेगा तो लॉन्ग जा सकते रहेंगे, या इवन यहाँ पे भी लॉन्ग जा सकते रहेंगे। बट मार्केट क्या करता है, आके एक और डोजी बनाता है, एक और साइन की मार्केट इसके ऊपर जा नहीं पा रहा है, स्ट्रगल कर रहा है, और नेक्स्ट कैंडल मेरे एक सपोर्ट को तोड़ देती है। क्या होता है, अर्ली मार्केट देखो अपन को ना 10 बजे के बाद हाई कंफर्मेशन ट्रेड लेना चाहिए, तो भले क्विक ट्रेड नहीं लेना चाहिए, हाई कंफर्मेशन ट्रेड लेना चाहिए। लेकिन अर्ली मॉर्निंग ना मोमेंटम ट्रेड्स मिलते हैं, जल्दी TARGET हिट होता है। तो यहां पे मैंने एक शॉर्ट ट्रेड बनाया यहाँ पे हमने एक शॉर्ट पोजीशन बनाई और अपना स्टॉप लॉस रखा कहा, देखो मैं दिखाता हूं आपको, अपना स्टॉप लॉस रखा हमने इसी कैंडल के आसपास, ठीक है, इसी कैंडल के ऊपर अपना ट्वेंटी थ्री रुपीज के आसपास का स्टॉप लॉस रखा और रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अपन बनाते हैं वन इस टू टू, या मान के चले यहां तक का TARGET बनाते हैं जो अपन ने खुद लेवल डिसाइड करा हुआ है कि ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है। One is to one point nine के आसपास का TARGET बनेगा और यहाँ पे हमने ट्रेड लिया तो क्या हुआ, स्टार्ट होता है। अब मैं आपको सीधे लाइव ट्रेड में दिखा देता हूं कि क्या हुआ, उसके बाद मैं आपको उसकी साइकोलॉजी और बहुत कुछ चीजें बताऊंगा। तो चलो आपके सामने कितना पैसा लगा है सबको दिखाता हूं। चलो स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा नाइन लाख रुपीज अपन कर रहे हैं, नाइनटीन फाइव हंड्रेड का पी बाय कर रहे हैं, कैपिटल नाइन लाख फिफ्टी थाउजेंड यूज कर रहे हैं और ऑप्शन सेल भी करा मैंने, हमेशा करता हूं। तो नौ लाख रुपए यूज करके देखो मार्केट ना पुल बैक लेके हमको परेशान कर रहा है, प्रीवियस डे के पास में जाकर रिजेक्शन ले रहा है, नेगेटिव चले गए थे चालीस हजार तक, लेकिन उसके बाद एकदम से अब मेरे को बड़ी रेड कैंडल, पूरा डेढ़ लाख प्रॉफिट, दूसरी रेड कैंडल बनती इतनी बड़ी जो मेरा लेवल हिट हुआ तीन लाख चौबीस हजार का प्रॉफिट कर दिया। ये रहा two lakh ninety two thousand option buying से मिल गए और ऑप्शन सेलिंग से मिल गए तीस हजार रुपए। वो तो अपन को मतलब हमेशा मैं लेता ही हूँ कुछ ना कुछ, वो साइडवेज दिन में भी पैसा दिला ही देता है। ओके, तो वापस स्क्रीन पे आते हैं तो हम क्या देखेंगे कि आ, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट अभी आने वाला है। तो हम देखेंगे कि ये, ये रही वो बड़ी रेड कैंडल जो अब बनने वाली है, ये रही, मेरा लेवल हिट हो गया। मैंने क्या किया, अब मैं यहाँ पे सेटिस्फाइड होकर अपने ट्रेड को खत्म करता हूं। नाइन लाख रुपीज यूज करे थे, थ्री पॉइंट टू थ्री बना लिए, थ्री लाख रुपीज बना लिए, मतलब थर्टी परसेंट के आसपास बना लिया। यहां पे मैंने क्या देखा है, जब भी मैं अच्छा प्रॉफिट बनाता हूं, अच्छा प्रॉफिट क्यों बना, क्योंकि दो बहुत बिग रेड कैंडल बनी। ऑप्शन का प्रीमियम बहुत जल्दी अपन को प्रॉफिट, सुपर प्रॉफिट देता है अगर, अगर जल्दी TARGET हिट करता है बड़ी बड़ी ग्रीन या रेड कैंडल से तो, और छोटी छोटी से करते तो प्रॉफिट नहीं देता। अगर वो छोटी छोटी दे रहा होता तो शायद मैं और ट्रेल करने की कोशिश करता, लेकिन मेरा मनी TARGET अच्छा हिट हो गया। मैंने क्या किया, मैं कर दिया दिन को क्लोज, और दिन को क्लोज करके मैं हैप्पी हूं। अब लोगों ने क्या किया, सबसे इंपॉर्टेंट साइकोलॉजिकल पॉइंट कि सर अब मैं इसको ट्रेल कर लूं कि नहीं करूं, कि मैं इसको बुक कर लिया, अब मैं और ट्रेड लूं क्या। कई लोगों ने ट्रेड लिया क्या सोच के कि हो सकता है, हाँ ये देखो क्या बढ़िया रिवर्सल आया ग्रीन कैंडल का, हो सकता है मार्केट ऊपर जाए। कई लोगों ने यहाँ पे लॉन्ग ट्रेड लिया और दिख रहा है कि भाई ऊपर जा सकता है, दिख रहा है, और वहां पे लॉस बुक कर लिया। और ऐसा करते करते कई लोगों ने ना आज लॉस बुक कर लिया, कई लोगों ने ब्रेक इवन पे कट कर दिया और कई लोगों ने अपना प्रॉफिट खो दिया। और जो प्रॉफिट भी कमाए, जैसे मेरे जैसे लोग, वो भी दुखी है कि, कि क्यों दुखी है कि अरे यार अगर अपन इसको होल्ड करते तो देखो ना कितना बड़ा TARGET हिट हुआ है, देखो भले लेवल्स काम के। तो मैं समझा रहा हूं, कई लोग बोलेंगे अरे अनीश तुमने क्यों नहीं होल्ड किया दुनिया देर, मैं आपको आंसर दे रहा हूं, बस मैं आपको दिखाना चाहता हूं इतना बड़ा फॉल आया और बट मैंने इसको इग्नोर कर दिया। क्यों? क्योंकि I am N, मैं एक रेगुलर प्रोफेशनल एवरीडे ट्रेडर हूं, मतलब मेरे को मार्केट में हमेशा के ट्रेड करना होता है, ऐसा दिन हमेशा नहीं मिलता। तो ये मेरा एक रूल है कि अगर मैं सेटिस्फैक्टरी मॉनेटरी प्रॉफिट बना लूं तो मैं जबरदस्ती मार्केट पे चढ़ता नहीं कि मेरे को और प्रॉफिट बनाना है, क्योंकि कई बार वो चला जाता है। Because what I need is not a super ROI. मेरे को सुपर नहीं, दुनिया का सबसे ज्यादा रईस ट्रेडर नहीं बनना है, मेरे को उतना बनना है कि मैं मेरा कैपिटल ग्रो कर पाऊं, जब मन करे विड्रॉ कर पाऊं, जब मन करे उसको और बड़ा कर पाऊं। मतलब मैं अपने लिए ट्रेड कर रहा हूं, इसलिए नहीं कि, कि मैं एकदम सुप्रीम ट्रेडर बन जाऊं। I am doing what I what I want at this stage of my life. 2023 चल रहा है, 2024 में कुछ और गोल्स होंगे, कैपिटल और बड़ा होगा। तो देखो मैक्सिमम लोग ना दुखी हैं, तो this is called regret. Regret मैं अपने, अपने कोर्स में भी पढ़ाता हूं कि स्लो पॉइजन की तरह होता है। स्लो पॉइजन क्या होता है, आप अभी पी लेते हो, वो अभी असर नहीं करता, थोड़ी देर बाद आपको मार देता। तो जितने भी आप लोग हैं आज नहीं कमा पाए, आपसे लॉस हो गया प्रॉफिट करने के बाद, आप अभी बुरा फील कर रहे हैं, तो क्या होता है स्लो पॉइजन, अभी बुरा फील कर रहे हो उसे रिग्रेट कहते हैं, कल मार देगा आपको, परसों मार देगा आपको। तो प्लीज जो आज सेटअप बना आपसे मिस हो गया या आपसे कोई गलती हो गई, क्या वो दोबारा सेटअप नहीं बनेगा? बनेगा ना। क्या मार्केट जिस टाइप से आज गिरा, क्या दोबारा नहीं गिरेगा या दोबारा नहीं चढ़ेगा? गारंटी भाई चढ़ेगा, मार्केट हमेशा ऊपर नीचे चढ़ता रहता है, हिस्ट्री जाके चेक कर लो। तो रिग्रेट ना करें। The most important learning from this video is, even मुझे भी रिग्रेट फील होना चाहिए, अरे यार 9 लाख रुपए के तो आज 18 लाख रुपए बन जाते। फिर जो आदमी ऐसा ट्रेड करता है उसके 9 लाख रुपए जीरो भी हो जाते हैं। तो इसीलिए अपना अपना सिस्टम डेवलप करिए, be satisfied with what you get and move on. कभी भी trading को एक दिन से कंपेयर करेंगे तो एक दिन की trading कुछ नहीं दिलवाएगी आपको। जब आप trading को एक बड़े कैलेंडर पे देखेंगे, जैसे आपने मुझे देखा है पहले मैं बहुत बड़े बड़े प्रॉफिट बुक करता था और बस उसी में खुश हो जाता था, बट नहीं, उसके चक्कर में मुझे कई बार बड़े लॉसेस भी देने पड़ते, बट अब बड़े लॉसेस होते ही नहीं मुझे, होते ही नहीं है, होते ही नहीं बड़े लॉसेस, होते चिल्लर लॉसेस, लाख डेढ़ लाख वेरीफाइड भी डाला हुआ है अपने, वहां पे आप देख सकते हैं। जितने भी दिन मैं trading कर रहा हूं मैं डालता, लॉस होता तो भी डालता, प्रॉफिट होता तो मेरे लाख के लॉस का साइज देखो नंबर, तो आपको देखने मिलेगा कि जब भी मैं सिस्टम trading करता हूं, सिस्टम trading का मतलब क्या होता है, सिस्टम को फॉलो करता हूं, I get losses of lakh, 1 lakh rupees, 1.5, 2 lakh rupees, भी 2.5 लाख रुपीज मैक्सिमम, बहुत ही एक आध बार होगा 3 लाख या होगा, but profit I always I make 2 lakh, 2.5, 3 like this. तो this is how you should approach. और डेफिनेटली ये सब मैं अभी, क्योंकि कुछ मैं खुद अभी भी एक फेज में हूं, अभी भी बहुत कुछ लर्न कर रहा हूं, मैं लर्निंग तो शायद ही कभी खत्म करूंगा, बट मेरे को 2024 से मैं एक बहुत सुप्रीम लेवल पे अपनी trading बढ़ाने वाला हूं, कैपिटल वगैरह अपने सिस्टम वगैरह को, तो आपको और भी कुछ सीखने मिलेगा। तो आज की लर्निंग इतनी है भाई कि साइकोलॉजी से अपने आप को फ्री करो, don't regret, feel free, because आपका ऐसा सेटअप बाद में भी बनेगा मार्केट में, and be satisfied with what you get and don't do over trading. And कभी भी ऐसे दिनों के लालच में मत आओ, ठीक है। अब कल के मार्केट की बात कर लेते हैं, क्योंकि मार्केट अभी बना ही रहा हूं तो मैं ये भी आपको क्लियर कर देता हूं, क्योंकि मैंने आपके लिए बैंक निफ्टी के लिए भी बनाया था। तो बैंक निफ्टी ने तो अपना वो जो एकदम इंपॉर्टेंट तोड़ दिया पावर के साथ, और ये मैं आपको क्लियरली बता दूं पावर के साथ। तो अब जो भी trading होनी है ना, मान के चले बिल पूरी की पूरी trading होनी है गाइस, कहां पे पूरी की पूरी trading होनी है फोर forty three six zero four के नीचे, यानी कि अब ये जो है, अब अब इसे कन्वर्ट कर लें इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पे। ये रहा लेवल, ये रहा 43,600 का लेवल जो बहुत खतरनाक। अब पूरी trading होनी है यहीं पे। अगर मार्केट एक डोजी बनाएगा, मार्केट ग्रीन कैंडल बनाएगा, जो भी बनाएगा, इन्हीं लेवल के आसपास अगर आ जाता तो शॉर्ट ही होना है market. Market is suppose to go down now because supreme तरीके से डेटा भी दिखाऊंगा तो सिग्निफिकेंट शॉर्ट बिल्डअप बन गया है पूरे मार्केट में।
शॉर्ट सेलर पूरी तरीके से हावी हो चुके हैं, तो जो भी trading होनी नीचे की तरफ होनी। Now what should be your action plan as, as a intraday trader? One day time frame यहां भी खोल के दिखा देता हूं। सुप्रीम रेड कैंडल बनी है, पूरा का पूरा सपोर्ट आ चुका है। क्या करना चाहिए इस इंट्राडे ट्रेडर को? कुछ नहीं करना चाहिए, अभी उसको वेट करना चाहिए। अगर मार्केट डायरेक्टली गिर रहा है तो हो सकता है कभी भी बूम करके आपका एसएल हिट कर दे। अब मार्केट काफी पुल बैक ले चुका है, मार्केट ओवरसोल्ड एरिया में आ चुका है, अभी और सोल्ड करके हो सकता है गैप डाउन खुल जाए, हो सकता है गैप डाउन खुल जाए। गैप डाउन खुलने के बाद भी जिंदगी भर नीचे जाएगा, गलत है। तो अगर वो नीचे जाता है तो उसको अपन को कभी भी, कभी भी ग्रीन कैंडल मार सकता है, एक पुल बैक ले सकता है, लेकिन उस ग्रीन वाले को अप ट्रेंड ना माने। वो जब भी ग्रीन कैंडल ऊपर, मतलब ग्रीन मोमेंटम आने के बाद अगर वो नीचे की तरफ कुछ भी सेल करो, वहां पे डबल टॉप बने सेल करो, हेड एंड शोल्डर बने सेल करो, कंसोलिडेट करके नीचे करे सेल करो। Think about selling but not एकदम से, थोड़ा रुक करके। Maybe we can think about buying at a double bottom, थोड़ा रिस्की ट्रेड रहेगा, बट अगर सिंगल बॉटम पे नहीं डबल बॉटम बनता है, बाय करे, जल्दी TARGET ले थर्टी फोर्टी फिफ्टी रुपीज का निफ्टी में, बैंक निफ्टी में सेवेंटी एट्टी हंड्रेड रुपीज का निकल जाए फिर से सेल करने का। तो इस तरीके से आपका अप्रोच होना चाहिए मार्केट का, ठीक है। और गाइस अब मैं आपके लिए दो चीजें निकालने वाला हूं। एक तो स्ट्रैटेजी रिलेटेड वीडियोस बनाने वाला हूं जो आपको निफ्टी बैंक निफ्टी में भी, equity में भी और forex की भी स्ट्रेटजीज मिलने वाली है। और दूसरी एक सीरीज निकालने वाला हूं मैं आपके लिए जिसमें कि मैं आपको बिगिनर सीरीज बना के दे रहा हूं, how to start trading, what are basic indicators, what are basic price action techniques, what are the basic chart patterns, and कौन सी सीरीज के लिए ज्यादा इंटरेस्टेड हो मैं जानना चाहता हूं। मेरे सब्सक्राइबर्स को ज्यादा इंटरेस्ट कौन सी सीरीज में है, प्लीज बताएं कमेंट करके which one are you more interested in. तो फिर आपके लिए मैं वो दोनों कौन सी पहले डालना उसको डिसाइड करके बनाना चालू करूं, ठीक है। Thank you so much guys, see you again in some videos real soon, bye bye.